नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
आज गणतंत्र दिवस, आप सभी को गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। आइए जानते हैं गणतंत्र दिवस पर विशेष। गणतंत्र दिवस हर साल 26 जनवरी को देश भर में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। बता दें 26 जनवरी 1950 के दिन ही सुबह दस बजकर अठारह मिनट पर भारत का संविधान लागू किया गया था। इस दिन विभिन्न कार्यक्रमों के आयोजन के साथ देश की राजधानी दिल्ली में राजपथ पर परेड होती है। बता दें देश के राष्ट्रीय त्योहारों में से एक गणतंत्र दिवस के दिन देशवासी स्वतंत्रता सेनानियों व वीर योद्धाओं को स्मरण करते हैं। हर वर्ष इस दिन राष्ट्रपति तिरंगा झंडा फहराते हैं और 21 तोपों की सलामी दी जाती है। बता दें रिपब्लिक डे पर देश में राष्ट्रीय अवकाश घोषित है। हालांकि कई विद्यालयों व संस्थानों में इस दिन रंगारंग कार्यक्रमों का भी आयोजन होता है। 31 जनवरी बाद Jharkhand में स्कूल खुलेंगे मंत्री। कोरोना संक्रमण के कारण Jharkhand में स्कूल कॉलेज बंद रहने पर उसे खोलने को लेकर राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने एक बड़ी बात कही है। बता दें बोकारो पहुंचे शिक्षा मंत्री ने स्कूल खोलने को लेकर 31 जनवरी को फैसला लेने की बात दोहराई। इससे पहले बोकारो के चंद्रपुरा में आयोजित एक कार्यक्रम में भी शिक्षा मंत्री ने 31 जनवरी के बाद राज्य में स्कूल खोले जाने की बात कही थी। साथ ही कहा था कि स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग राज्य में बंद पड़े स्कूलों को खोलने संबंधी प्रस्ताव आपदा प्रबंधन प्राधिकार को जल्द देगी, क्योंकि अंतिम फैसला सीएम hemant Soren की अध्यक्षता वाली आपदा प्रबंधन प्राधिकार की बैठक में ही लिया जाएगा। गणतंत्र दिवस पर Ranchi के मोराबादी मैदान में 10 विभागों की निकलेगी झांकी। बुधवार 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के मौके पर Jharkhand की राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में 10 विभागों की ओर से झांकी निकाली जाएगी। बता दें ग्रामीण महिला सशक्तिकरण, मोहल्ला क्लास, जल जीवन मिशन का मॉडल आदि की झांकी निकाले जाएंगे। मोराबादी मैदान में राज्यपाल रमेश बैस झंडोत्तोलन करेंगे तो वहीं सीएम hemant Soren dumka के पुलिस लाइन परेड ग्राउंड में झंडोत्तोलन करेंगे। बता दें गणतंत्र दिवस के मौके पर ग्रामीण विकास विभाग की ओर से निकाली जाने वाली झांकी में पलास ब्रांड एवं फूलो झानो आशीर्वाद अभियान का प्रदर्शन होगा। इस झांकी के सहारे सखी मंडल की ग्रामीण महिलाओं के जीवन में बदलाव की कहानी भी दिखेगी। Jharkhand के डॉक्टर गिरधारी राम गंझू को मरणोपरांत पद्मश्री सम्मान। Jharkhand के प्रख्यात शिक्षाविद, साहित्यकार एवं संस्कृत कर्मी डॉक्टर गिरधारी राम गंझू को मरणोपरांत पद्मश्री सम्मान से नवाजे जाने की घोषणा हुई है। बता दें गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या पर भारत सरकार की ओर से पद्म पुरस्कारों की घोषणा के तहत डॉक्टर गंझू के नाम को भी शामिल किया गया है। डॉक्टर गंझू Jharkhand रत्न समेत कई अन्य सम्मान से सम्मानित हो चुके थे। बता दें 15 अप्रैल 2021 को उनका निधन हो गया था। खूंटी के बेलवा दाग गांव में 5 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास को जन्मे डॉक्टर गंझू के पिता का नाम इंद्रनाथ गंझू एवं माता का नाम लालमणि देवी था।
मॉडल स्कूलों में संविदा पर भर्ती होंगे 1335 शिक्षक। राज्य के मॉडल स्कूलों में संविदा पर 1335 शिक्षक नियुक्त होंगे। बता दें, स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने इसकी तैयारी शुरू कर दी है। सभी नवासी मॉडल स्कूलों में सभी विषयों के शिक्षकों की नियुक्ति होगी। वित्त विभाग ने इस पर अपनी सहमति दे दी है। इन स्कूलों में अंग्रेजी में पढ़ाई होती है। ऐसे में अंग्रेजी माध्यम से पढ़ाने वाले शिक्षक इसमें नियुक्त होंगे। बता दें, केंद्रीय विद्यालयों की तर्ज पर यह शिक्षकों की नियुक्ति होगी। जब तक अस्थायी नियुक्ति नहीं हो जाती है तब तक अनुबंध पर शिक्षक बहाल होंगे। अविनाश पांडे बने Jharkhand के नए कांग्रेस प्रदेश प्रभारी। आरपीएन सिंह के कांग्रेस से इस्तीफा देकर भाजपा का दामन थामने के बाद कांग्रेस पार्टी ने अविनाश पांडे को Jharkhand कांग्रेस प्रदेश प्रभारी की जिम्मेवारी सौंपी है। बता दें, कांग्रेस कमेटी में महासचिव का पद संभालने वाले अविनाश पांडे को Jharkhand प्रदेश प्रभारी की नियुक्त कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने की है। इसको लेकर पार्टी महासचिव केसी वेणुगोपाल ने मंगलवार को अधिसूचना भी जारी कर दी है। बता दें कि मंगलवार की सुबह Jharkhand कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी आरपीएन सिंह ने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को इस्तीफा भेज दिया था। गणतंत्र दिवस के मौके पर मौसम मुख्यतः शुष्क रहेगा। राज्य में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज की धुंध देखी जा सकती है। राज्य में कहीं-कहीं घना कोहरा देखा जा सकता है। मौसम विभाग ने अपने पूर्वानुमान में बताया है कि 26 जनवरी को आंशिक बादल छाए रहेंगे और हल्के दर्ज की बारिश के आसार हैं। Jharkhand के अधिकतर जिलों में धीरे धीरे पश्चिमी विक्षोभ का असर कम हो गया है। मौसम केंद्र के प्रभारी वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने जारी कर बताया कि 26 से 28 जनवरी तक मौसम शुष्क रहेगा। उन्होंने कहा कि बंगाल की खाड़ी से एक गर्म से हवा निचले स्तर पर थी और ठंडी हवा ऊपरी थी। गर्म हवा ऊपर नहीं जा पाए, इस कारण कोहरा बन गया था। Jharkhand में पुलिस नक्सली मुठभेड़। Jharkhand के बोकारो जिला अंतर्गत चतरोचट्टी थाना क्षेत्र के धमधरवा और परसापानी के निकट कुंबा नाला टुंगरी जंगल में पुलिस नक्सली मुठभेड़ हो गई थी। बता दें, इसमें पुलिस की ओर से लगभग 500 राउंड गोलियां चलाई गई। पुलिस नक्सलियों के खिलाफ सर्च अभियान चला रही थी। इसी क्रम में पुलिस और नक्सलियों के बीच मुठभेड़ हो गई। बता दें, पुलिस को भारी पड़ता देख रात के अंधेरे का लाभ उठाकर नक्सली भाग निकले। बताया जा रहा है कि एक करोड़ रुपए के इनामी नक्सली मिथिलेश सिंह के दस्ते से पुलिस के मुठभेड़ हुई थी। गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होने dumka पहुंचे सीएम Hemant. गणतंत्र दिवस समारोह में शामिल होने सीएम hemant Soren मंगलवार को dumka पहुंचे। बता दें, सीएम श्री सोरेन 26 जनवरी को dumka के पुलिस लाइन परेड मैदान में झंडोत्तोलन करेंगे। इस दौरान सीएम सपोर्टेड पेट्रोलियम सब्सिडी योजना की भी शुरुआत करेंगे। इससे राज्य के राशन कार्डधारियों को अपनी दो पहिया वाहनों में पेट्रोल भराने के लिए हर महीने दो सौ पचास रुपये मिलेंगे।
Jharkhand में सोमवार को कोरोना के चौदह सौ ग्यारह नए केस मिले, जबकि चौंतीस सौ नौ मरीज स्वस्थ हुए। वहीं कुल एक्टिव केस की संख्या सत्रह हज़ार चार सौ साठ है। भारत में दो लाख चौहत्तर हज़ार दो सौ अड़तालीस नए केस मिले, जबकि कुल एक्टिव केस की संख्या बाईस लाख उन्नीस हज़ार दो सौ सैंतीस है। आज से मिलेंगे पेट्रोल सब्सिडी योजना का लाभ। 26 जनवरी से सीएम hemant Soren राज्य के राशन कार्डधारियों को पेट्रोल सब्सिडी योजना का लाभ दिलाने के लिए इसकी शुरुआत करेंगे। इसके लिए प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। राज्य के लाल, पीला और हरा राशन कार्डधारियों को इसका लाभ मिलेगा। बता दें, गरीबों को इस योजना को सही रूप से क्रियान्वित करने के लिए सभी जिले के डीसी को निर्देश दिया गया है। अब तक राज्य के नब्बे हजार लोगों ने इस योजना का लाभ लेने के लिए आवेदन दिया है। इसमें करीब तिरपन हजार आवेदन की स्वीकृति मिल गई है, जबकि तेरह हजार से अधिक आवेदन को रिजेक्ट किया गया। इसके अलावा तेईस हजार से अधिक आवेदन अभी पेंडिंग है। 27 जनवरी Jharkhand बंद से पहले नक्सलियों की साजिश नाकाम। Jharkhand के बोकारो जिला अंतर्गत आईईएल गोमियो थाना क्षेत्र के चिंतू जंगल में एक नाले के नीचे में छिपा कर रखे गए विस्फोटक को पुलिस ने बरामद किया है। मिली जानकारी के अनुसार नक्सली संगठन भाकपा माओवादी द्वारा मनाए जा रहे प्रतिरोध दिवस और 27 जनवरी को बिहार Jharkhand बंद को देखते हुए सीआरपीएफ व पुलिस के संयुक्त सर्च अभियान के दौरान पुलिस ने उसे बरामद किया है। जेपीएससी के चेयरमैन को बर्खास्त करने की मांग। भाजपा ने जेपीएससी सातवीं से दसवीं तक के परीक्षा मामले में आए हाई कोर्ट के निर्णय का स्वागत करते हुए इसे न्याय की जीत बताया है। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने इस पूरे प्रकरण की जांच सीबीआई से कराने व जेपीएससी के चेयरमैन को बर्खास्त करने की मांग राज्य सरकार से की है। उन्होंने आंदोलनकारी छात्र को बधाई देते हुए कहा कि न्याय की हमेशा जीत हुई है। उन्होंने कहा, राज्य सरकार जानबूझकर मामले को भटकाना चाहती है। यह सरकार युवा विरोधी सरकार है, युवाओं के भविष्य के साथ खिलवाड़ कर रही है। आरपीएन सिंह के कांग्रेस छोड़ने पर इरफान ने लगाए गंभीर आरोप। Jharkhand कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी रहे आरपीएन सिंह के कांग्रेस से इस्तीफा देने और भाजपा में ज्वाइन करने के बाद Jharkhand की राजनीति गर्मा गई है। बता दें, आरपीएन सिंह पर पिता पुत्र ने जमकर भड़ास निकाले हैं। जामताड़ा विधायक इरफान अंसारी ने आरपीएन सिंह पर गंभीर आरोप लगाए। वहीं उनके पिता गोड्डा के पूर्व सांसद फुरकान अंसारी ने कहा कि आरपीएन सिंह के जाने पर कांग्रेस अब और मजबूत होकर उभरेगी। वहीं इरफान अंसारी ने आरपीएन सिंह पर गंभीर आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि इनका Jharkhand कांग्रेस को मजबूत करने में कोई योगदान नहीं है। कहा कि राहुल गांधी ने मुझे सम्मान दिए, इस कारण विधानसभा में मेरा टिकट बच गया।
गुमला में तीस हजार मैट्रिक स्कॉलरशिप के लिए आवेदन जमा पर मात्र 610 का ही खुला अकाउंट। प्री मैट्रिक एवं पोस्ट मैट्रिक की छात्रवृत्ति के जिला स्तरीय समिति की बैठक मंगलवार को आईटीडीए भवन सभागार गुमला में हुई। अध्यक्षता गुमला डीसी शिशिर कुमार सिन्हा ने की। बैठक में डीसी ने वित्तीय वर्ष 21-22 में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों को प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति का लाभ दिलाए जाने के संबंध में छात्रवृत्ति की अद्यतन स्थिति की समीक्षा की। इस समीक्षा बैठक में डीसी ने पाया कि गुमला जिला अंतर्गत विभिन्न विद्यालयों से लगभग तीस हजार आवेदन बैंक खाता खोले जाने के लिए जिले के विभिन्न बैंकों में जमा किए गए, जिसमें से मात्र 610 बैंक खाते ही खोले गए। धन्यवाद।